आज हम अंडे की बिल्कुल नई receipe बनाएंगे, तो चलिए इस receipe को बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को मोटे टुकड़ों में काट करके लिया है। दो यहाँ पर मैंने एक टमाटर भी लिया है काट करके और साथ ही अदरक लहसुन लिया है। इन सभी को कढ़ाई में डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर पानी की क्वांटिटी मैंने थोड़ी ज़्यादा ही रखी है। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक बड़े साइज़ का इस तरीके का प्लेट रख लेंगे या फिर कटोरा या कटोरी रख देंगे। उस पर डालेंगे हम फ्रेश मटर और उसी के साथ हम इसमें डाल देंगे पानी। मटर को पकने के लिए थोड़ी सी पानी चाहिए तो हमें इसमें पानी ऐड कर देना है। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं नमक, ताकि मटर में बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाए। और उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, दूसरी तैयारी। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने दूसरे प्लेट में इस तरीके से ब्रश की सहायता से ऑयल को अच्छे से चारों साइड ग्रीस कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने ब्रश की सहायता से अच्छे से ऑयल ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें अंडे फोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर आप अपने अनुसार आपको जितने अंडों की बनानी है उतने अंडे कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पाँच अंडों का यूज़ किया है। स्वाद के अनुसार बस इस पर नमक डालेंगे और इसे अच्छे से विस्कर की सहायता से अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमें फेंटना होता है ताकि जो हमने नमक वगैरह ऐड किया है ना वो अच्छे से अंडों पे मिक्स हो जाए। और ये जो स्पॉन्जी बने अंडे, इस वजह से हमें अच्छे से इसे फेंट लेना है। इससे ना छोटे छोटे एयर्स बबल बनते हैं, इससे अंडे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं। अंडे को फेंटने के बाद इस तरीके से मटर के ऊपर हमें ये वाली जो कटोरी थी वो मैंने रख दी है और इसे हम लिड लगा करके पकाएंगे करीबन 10 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे। 10 मिनट के बाद जब मैंने इस तरीके से चेक किया, अंडे बहुत अच्छे से ऊपर से पक चुके थे और नीचे जो हमने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, मटर जो भी ऐड किया था सारे यहाँ पर सब्जियाँ भी पक चुकी है। ये देखिए मटर को हम निकाल करके साइड रख देते हैं और ये जो सब्जियाँ हैं जैसे कि टमाटर है ना, उसके हमें छिलके को निकाल लेना है। चाहो तो आप इस टाइम पे छिलके रख भी सकते हो क्योंकि हमें वैसे पीसना ही है, पर क्या होता है ना थोड़े थोड़े जो छिलके होते हैं ना वो हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। ये जो छिलके ना पकते नहीं है ज़्यादातर, तो इस वजह से हमें इसे हटाना ही चाहिए। तो इस तरीके से मैंने सभी टमाटर के छिलकों को हटा दिया है और ये जो टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन है इसे हम मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएंगे ना तब हम इसे पीस लेंगे। और यहाँ पर मैंने बहुत ही बारीक इस तरीके से पीस लिया है। चलते हैं यहाँ पर जो पानी था ना जिसमें हमने प्याज, टमाटर वगैरह पकाया था, वो पानी हम फेंकेंगे नहीं, हम सब्जी में यूज़ करेंगे। तो उसे भी मैंने निकाल करके साइड रख दिया है। वापस से उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे तेल। तेल के गर्म होते ही हमें इसमें ऐड करना है आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा के चटकने के बाद हमें इसमें ऐड करना है जो हमने मिक्सर में पीसा था ना प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, वो ऐड कर देंगे और इसे लगातार चम्मच चलाते हुए और इसे हमें अच्छे से मीडियम फ्लेम पे भूनते हुए पका लेना है। लो फ्लेम पे नहीं पकाएंगे क्योंकि ये जो टमाटर, अदरक, लहसुन सारे ऑलरेडी पके हुए हैं, बस हमें इसे अच्छे से भुनाई करनी है। तो इस वजह से हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे लगातार चम्मच चलाते हुए मिक्स करते हुए पका लेना है।
थोड़े ही टाइम के बाद आप देख सकते हैं इसका जितना भी पानी था सारा कुछ यहाँ पर ड्राई हो चुका है। मसालों पे बहुत अच्छा सा यहाँ पर टेक्सचर आ चुका है। ये देखिए एकदम दाने दाने से दिख रहे हैं देखने में। हमें ऐसा ही चाहिए। और बस इसे हमें अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर ऑयल भी ना सेपरेट हो गई है। अब हमें इसमें क्या करना है, इसमें कुछ सूखे मसाले डालने हैं। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड कर देते हैं नमक स्वाद के अनुसार। साथ ही हम इसमें डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही हम आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड कर रहे हैं। जो मसाले हम घर पर रेगुलर यूज़ करते हैं वही मसाला हमने ऐड किया है, कोई भी एक्स्ट्रा मसाला इस पर ऐड नहीं करना है। और बस इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए चम्मच चलाते हुए भून लेना है। और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मसालों का टेक्सचर आ चुका है, मसाले बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं। ये देखिए, और बहुत अच्छी ना खुशबू भी आ रही है। फ्रेंड्स, आपने अंडे की receipe तो बहुत बार बनाई होगी, मैंने भी आपसे बहुत बार अनेक अनेक प्रकार के अंडे मटर की receipe शेयर की है। ये receipe बिल्कुल नई है, बिल्कुल डिफरेंट है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मसाले के भुनने के बाद मैंने इस पर पके हुए मटर को ऐड किया विथ पानी। तो पानी के साथ ही डाल देंगे, पानी को नहीं फेंकेंगे, पूरा फ्लेवरफुल पानी है। और मटर में भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। जैसे कि अभी ठंड आ रही है, मौसम बदल रहे हैं, अंडे हमारी सेहत के लिए भी बेहद ही फ़ायदेमंद होता है। साथ ही मटर अभी मार्केट में आने लगी है, तो आप एक बार ये receipe ज़रूर ट्राई करिएगा। उसी के साथ जो हमने प्याज टमाटर पकाया था वो पानी भी मैंने ऐड करके मिक्स कर दिया। और चलिए चलते हैं अंडे की भी यहाँ पर कटिंग कर लेते हैं। जिस बर्तन में हमने अंडे को पकाया था ना, उसमें हमने ऑलरेडी ऑयल लगाया हुआ था, फिर भी जो साइड्स है ना उसकी डिमोल्ड करनी होती है, तो उसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और उसे जो अंडे की प्लेट है उसे पलट देंगे इस तरीके से। आसानी से निकल जाती है बिना किसी झंझट के। ये देखिए अंडे बहुत अच्छे से डिमोल्ड हो गए हैं। और बस इसकी हम मनपसंद अपनी कटिंग कर लेते हैं। चाहो तो आप इसकी छोटी साइज़ या फिर इससे बड़ी साइज़ कर सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ यहाँ पर कटिंग कर रही हूँ। चाकू की सहायता से बहुत ही आसानी से अंडे कट जाते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी यहाँ पर अंडे पक चुके हैं। इस तरीके से मैं छोटे-छोटे इसके क्यूब्स यहाँ पर कट कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। ये देखिए बहुत ही आसानी से कट गए अंडे। तो इसी तरीके से सभी अंडे को हमने काट लिया है और बस अंडे को इस तरीके से मटर वाली ग्रेवी में यहाँ पर ऐड कर देते हैं। चम्मच की सहायता से मिक्स कर लेते हैं और मसालों के साथ इन अंडों को भी हमें पका लेना है, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो सारा कुछ अंडे पे भी बहुत अच्छे से समा जाए। आप इस receipe को चावल, पराठे, रोटी, राइस, जीरा राइस किसी के साथ भी खाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और बहुत ही कम टाइम पे बिना गैस खर्च किए हुए आप इस receipe को आसानी से बना सकते हैं। जब कभी कोई मेहमान आए या फिर आपको कुछ अच्छा सा मतलब झटपट सा स्पेशल खाने का मन हो तो आप ये receipe ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स लीजिए बिल्कुल नए तरीके से नए स्वाद वाला अंडे की ये मज़ेदार receipe बन करके तैयार है। I hope आपको आज की ये receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की ये receipe कैसी लगी। और इसी तरह की नई नई receipe देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की रोज़ एक नई receipe लेकर आते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि जब भी न्यू receipe अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नए receipe के साथ। Bye bye and thank you.